नमस्कार स्वागत है आपका हमारी हास पेशकष पूर्वोत्तर के सितारे में मैं हूँ संजीव श्रिवास्तर आज लेकर चलेंगे हम आपको मनिपुर और सुनवाएंगे आपको तकराती हुई तलवारों की अवाज और थिरक्ते हुए कदमों की थाप एक ऐसी ट्रडिशनल आर्ट फॉर्म से परिचय करवाएंगे आपका मनिपुर की जिसका नाम है थांगता जिसे लोग पुराने जमाने में प्राक्टिस करते थे सीखते थे उसकी एक्सपरटीज हासल करते थे दुश्मन से स्वैम का बचाव करने के लिए या फिर जंगली ज जिन्होंने अपना जीवन समर्पित कर दिया इस ट्रडिशनल आर्ट फॉर्म की साधना के लिए उसको रिवाइब करने के लिए आज आपको मिलवाएंगे एक ऐसी ही शक्सियत से सदियों पुरानी मनिपुरी मार्शल आर्ट का नाम है ठांग ठांग जो एक युद्ध कला के तौर पर सिखाई जाती थी मनिपुर के एतिहास में लगातार चलने वाली लड़ाईयों और युद्ध के कई किस्से हैं कभी कभीलों की लड़ाई तो कभी सीमा से सटे दूसरे देशों से युद्ध ऐसे में मनिपुर के लोगों की सुरक्षा के लिए हर परिवार से एक आदमी ठांग्था सीखता था चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष्ट थांग्ता मनिपुर का एक यूनिख आट फॉम है इसके अंदर शेप दिफेंस है और रिष्वेन है और डिस्पलीन है यह थांग्ता बहुत पुराना आट फॉम है मनिपुर का from the beginning of art creations, we believe from the creation of art, the Thangtha is originated. Manipur के लोगों का मानना है कि भगवान ने जब दुनिया बनाई तो उस वक्त थांग्था में किये जाने वाले मुव्मेंट्स का इस्तमाल किया गया था. तांग का मतलब होता है तलवार और था यानि भाला थांग यानि तलवार को मा का दड़जा दिया गया है तो था यानि भाले को पिता का जिस तरह से आम जिंदगी में हम अपने माता पिता की सुरक्षा में बड़े होते हैं वे हमारे सुरक्षा कबच होते हैं वैसे ही एक सैन एक लड़ाई के मैदान में ठांग था यानि तल्वार और भाले की सुरक्षा में महफूज रहता है। ये सिर्फ उनके हातों में ठामे ओए हत्यार ही नहीं होते बलकि ठांग ठांग और था तल्वार और भाला सैनिक के शरीर का जैसे हिस्सा बन जाते हैं। उसकी बोड़ी का एक्स्टेंश होते हैं और माबाप की तरह ये उसकी सुरक्षा करते हैं आगे का पत दिखाते हैं रहा दिखाते हैं। In Thangta, Thang is a sword in English language and Ta is a spear. This is the art of sword and spear. We believe the sword is our mother and spear is like our father and you see sin. Shilu also symbolize as mother god. It's an internet philosophy but with the hell of this mother god and father god we defensive our from the enemies and from the neighbors countries and possible attack. In this fight, in the war field, maybe two-three people may be attacking in one, so how to defense. So in the three-one fight, showing how to defense and attack. Thangta की वज़े से मनिपूर हमेशा बहारी हमलों से खुद की सुरक्षा करता रहा. खासकर चीन और मेयनमार से होने वाले हमलों से 1891 से 1947 के बीच, ब्रिटिश शासन के दौरान थांग्ता की प्राक्टिस पर दैन लगा दिया गया था, रोक लगा दी गई थी. अंग्रेजों को लगता था कि इसके जरीये उनके खिलाफ विद्रो खड़ा की आजा सकता है, लेकिन मनिपूरी जीवन में ठांग्ता कुछ इस तरह से रच बस गया था, कि उसकी समापती तो स्थानिये लोगों के कलपना के परे की बात थी. चुप चुप कर गुरुजन थांग्ता की शिक्षा देते थे मनिपूर के युवाओं को और इस तरह ये कला रही जिंदा. जब थांग्ता को रिवाइब करने की कोशिश चल रही थी, तो एक दोर कुछ ऐसा भी आया, जब कुछ लोगों को शक होने लगा, कि भई, क्या बात है, क्यों नौजवान वापिस से मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग ले रहे हैं, हाला कि इस शक की कोई बिना नहीं थी, कोई वज़े नहीं थी, लेकिन फिर भी ठांग्ता के जो गुरू थे, उन्होंने इस कंसर्न को भी ध्यान में रखा, और ठांग्ता को बदल दिया धीरे-धीरे एक डांस फॉर्म. धीरे-धीरे थांग्ता को लोग फूलने लगे, यह कला कुछ लोगों और परिवारों तक ही सिमठती जा रही थी, लेकिन फिर आये सामने एक गुरू, जिन्होंने अपना पूरा जीवन ठांग्ता को फिर से नई उचाईयों पर ले जाने के लिए समर्पित करने का फैसला किया. नाम था उन गुरू जी का गुरू मयम गौर किशोर शर्मा, भारत सरकार ने उन्हें पदमश्री से भी सम्मानित किया. लेकिन पदमश्री मिलने से पहले उनके संघर्ष की कहानी बताते हैं उनके बेटे बिश्वेश्वर शर्मा, जो खुद भी ठांग्ता के आज गुरू हैं. उनका कहना है कि उनके पिता जगे जगे जाकर लोगों को ठांग्ता सीखने के लिए प्रेरित करते थे, किस तरह से सरकारी अधिकारीयों और जन पृतिनिदियों के पास जाते थे, उन्हें मनाते थे. कि वे लोगों को उनके साथ साथ बताएं कि थांग्था मनिपूर की एक पारंपरिक कला है और उसका जिन्दा रहना कितना आवश्यक है स्थानिय संस्कृति और लोक कला के लिए साथी साथवे सरकारी नुमाइंदों से अधिकारियों से यह दरख्वास्त भी करते थे कि जो कलाकार अच्छी तरह से थांग्था सीख जाये उससे कोई फेलोशिप मिलनी चाहिए उसकी आर्थिक मदद होनी चाहिए और सच में पारंगत होई लोगों का सामाजिक सम्मान भी होनाचाहिए. and Manipur State Kala Academy is established in 1972 at that time my father is a part of the committee member at that time the education minister is Aitong Pok Sing but he is an education minister and he is my father friend also then every field is giving Manipur State Kala Academy Award fine arts and dance व्हेरें सबन्हें एक्या सैटिक चल्ड हैद में इविग कि म necesати, ज्हेरा फेजम युल्म मैंव इवड़ युिज कुर्णा नाचे हो फpotक सिरी eraser की जवड करतीयी ते इस प्रसरीं करते एंख़ ए्वादेन how to offer this academy award so my father said this is a very important art form and also our safe defense so need to be offered the state color academy award then my father approached to the education minister item boxing and they have little bit quarreling he agree and introduce the thangtha to state color academy award my father got parmasri award in the year 2009 thangtha ko punar jivit karneka yeh sangharsh lamba chala yeh go door bhi tha jab manipur ashanta aur thangtha chuki ek martial art form hai isliye kai log isko bade shakki nazar se dekhte the people thinking wrongly my father and sometimes my father areas also so the people slowly slowly knows this art so my father giving performance in the laiharaoga festival and club functions any functions my father try to show the performance of thangtha so slowly slowly people know they have एक प्रदर्शन करते उनके प्रयासों का असर दिखना शुरू हो गया इमफाल में थांग्ता सिखाने के लिए उन्होंने एक स्कूल की नीव भी रखी जिसमें आज बच्चे आकर थांग्ता को प्राक्टिस करते हैं गुरू में शर्मा के बेटे बिशेश्वर शर्मा अब अपने पिता और गुरू की परंप्रा को आगे बढ़ा रहे हैं क्या झात commander 20-26, हे से 2 फुरू सुदेश़् समिया थक। कि यूंफ मतिव मत अपनी बmosट पूप्राइश्र गुछ्र कूह है, रहे रहेगраш प्रीज़ से प्रफॹा स्टनात कांग को गभना काय कायां Cambria है for institutionalize it means popularize the art of painting so at that time no school building is a at that time learn as the guru shisha parampara mostly so my father want to develop as the institution so my father conducting class in different places of curve going in आफवन इस वेस थाफवन दिस्ट्रिक संदेन जो मैं इस दिस्ट्रिक्स मैं फादर बिजिटेट एंड कंडुक्तिं थांग्था क्लास एंटर्डूइश थांग्था मूवमिंट में दोनों हाथों में तलवार होती है जिसे अंग्रेजी के आठ नंबर की तरह घुमाया जाता है जिससे शरीर पर किसी भी तरफ से होने वाले हमले से बचा जा सके कि कैसे एक बिल्ली की तरह बिना आवाज किये खुद को आक्रमन के लिए तैयार रखें और फिर बिजली की तेजी से दुश्मन पर तूट पड़ें यह तैयारी और तेजी थांग्था का हिस्सा इसलिए क्योंकि पुराने जमाने में कब लड़ाई छड़ जाए कब दुश्मन की सेना आक्रमन कर दे या कब जंगली जानवर आपको खेर लें इसका पता ही नहीं चलता था ऐसे में थांग्था सुएम की सुरक्षा या सेल्फ डिफेंस के लिए बहुत जरूरी था दुश्मन के सैनिकों से लड़ने के लिए अलग किस्म का थांग्था होता है और अगर बाग आप पर आक्रमन कर दे कोई जंगली जानवर आप पर हमला बोल दे तो उससे भूत की स लिए खराट तो सके लिए लग्या and अल्या घसे लुप ज लेखा है तो आप जिए लगाएंस काय लेस ल फजह खणे खार। य। ज वड़ने होता है वीव्या ओक्या सेवड़िपने को का लिए लग्या और अपने ऑप बहुत का मुड़ने को जाने को बहुत को बहुत की स आप पहने गए कपड़ों से ही काफी चीजों का अंदाजा लगा सकते हैं गुरुजन जो कपड़े पहनते हैं उन्हें सफी लंग भी कहा जाता है जबकि आम सैनिकों या शिश्यों की ड्रेस को सामी लामी कहते हैं जो काले रंगी होती है सर को बचाने के लिए पगड़ी पहनी जाती है जो कानों तक को ढखे रखती है ताकि बहार की आवाजें आपका ध्यान न बांट ले युद्ध से पहले सैनिक नमन करते हैं सबसे पहले अपने गुरुजन का और फिर आकाश और धर्ती के सामने भी नतमस्तक होते हैं और आखिर में सामने खड़े विरोधी या शत्रु का भी नमन किया जाता है उनका भी अमिननन किया जाता है क्योंकि थांकता की बुनियाद में ही ये बात है कि थांकता आक्रमक कला नहीं है आफेंस की टेकनीक नहीं है सेल्फ डिफेंस की तक्नीक है आत्म सुरक्षा की कला है सो अप्टर लार्निंग इस थांग्टा स्लोली स्लोली आम फॉलोईग माई पादर स्टेफ सो पीपन स्नुएंग में बिकोज इस बॉइस दूइंग इस थांग्टा आर्ट लानिंग फॉम इस पादर इसी परंपरा से विश्वेश्वर शर्मा और उनके साथ ही आज स्कूल में आने वाले बच्चों को परिचित करा रहे हैं उन्हें अपनी पुरानी संस्कृती की शिक्षा दे रहे हैं कि इसले साल गुरू जी गुजर गया तो इसके बाद हम दोनों ने यह संबाड़ रहे हैं बच्चा लोग हम दोनों ने कर रहा है जो चिकने के लिए बच्चा आया हम लोग इसको नहीं रेस्पॉंस नहीं लेता था इनका माता पिता को बुला कर इनसे वह जो हम लोग के रिस्पॉंद नहीं मिला हो तो हमने तो इन लोगों को समालना मुश्किल है इसले तो इन लोगों को माबाप बुला कर यह जा पे तो इन लोगों को इमिट करकर हम लोग इन लोगों को सिखाता है यह बच्चा लोग को हम लोग माबाप ने जो चमाल किया ता देख बाल क सब्सक्राइब ऑन लोग इस में कमुनिकेत कर सकता है पेले तो आशा डिशा कमुनिकेट नहीं था अभी तो बहुत हम लोगो रिस्पॉन भी इतना मैने चेवी कर आता हम लोग गोर्मेन का जोब बहुंग जोब भून मिलचुका लेकिन हम लो ने यह सब छोड तया क्योंकि इन लोगों के लिए हम लोगों को सेक्रिफाइस कर चुकिया हम आज स्टूडेंस थांगता को आत्म सुरक्षा या सेल्फ डिफेंस के एक आर्ट फॉर्म की तरह सीखते हैं लेकिन साथ ही साथ थांग था अब सचमुच की भी एक कला बन गई है एक आर्ट फॉर्म बन गया है एक ऐसी डांस फॉर्म जिसमें धोलक की थाफ है कदमों की लेताल है और साथ ही है तलवारों के टकराने की आवास इस कला को सीखते हुए इन बच्चों की आँखों में आपको एक और सपना भी दिखेगा क्योंकि थांगता के जरीए वह जीवन में अपनी जगह मना पाएंगे अपनी जीवी का अर्जित कर पाएंगे पहले में फुटब बलेयर था और मेरा एक दोस्त यहां पर ठंगता करता है तो इससे और जब हम दोस्त को मिलने जाता है तो अगर में बोलता है तुमारा दोस्त वो बाहर गया है थांगता के लिए पर्फुमेंस करने के लिए तो हमको लगा कि यह थांगता क्या है तो मैंने दो से बात किया यार यह थांगता क्या होता है थांगता को कहा सिखना है यह हमें भी बताई हमको भी थांगता सिखना है एक वक्त था जब गुरु मेयम शर्मा को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था ठांग था जैसी कला को सहेज के रखने के लिए लेकिन आज जो बच्चे स्कूल में आते हैं वह समझते हैं अच्छी तरह से कि यह कला उन्हें ना सिर्फ रोजगार के अफसर दे रही है बलकि उन्हें एक अच्छा अनुशासित नागरिक भी बना रही है ठांग था यह हमारा मनिपूर ट्रेटरिशनल माशलाद भी है और मैं बस्पन में एक टीवी में एक वीडियो देखा था उसका पर्फॉमेंस देखर मुझे बस्पन में बहुत पसंद आ गया था तो मैंने ममी से बोला ममी मैं ठांग था यह से बस्पन में थांगता है हम लोग इतनी सोतिय से उन लोगों ने हम लोगों के हाथ पे सब पकर कर हम लोगों को यह मर्शनाद सिखाया और यह तो हम लोगों की माता-पिता से भी बरा है हमारा बगवान है उन लोगों ने हम भी सिखा कर ये दुनिया का मतलब प्लेफों में हम लोगों को बिधाया हम लोगों को बहुत चाहरे इज़त मिरा रेस्पेक मिला तू डिस मर्शनाथ हम लोगों का जो गुरुजी घरना है हम लोग इसको बढ़ाना चाहते है जो पहले ज हम लोग मार्शनाथ में प्याइस्थी करना चाहते है और रिसर्स फेलो हम लोगों को जो फेलो सिव बगेरा हम लोगों करना चाहते है ओंगली इन मार्शनाथ में मुझे एक बहुत चाहरे हम लोगों गुरुजी के तरह बनना है थांग्था आज मनिपूर में स्कूली सिलिबस का हिस्सा है और मनिपूर के बाहर से भी देश के दूसरे राज्यों के साथ-साथ विदेश से भी लोग अब मनिपूर आते हैं थांग्था कि ये पुरानी कला को सीखने और उसे समझने के लिए मनिपूर के बाहर से अजलिबस के लिए और उट Pinkvव series वोड़ आते हैं विद्वे कको सीखने विदेश से को से कर लोग और तो ngökड़ विदन अल्गी मनिपूर टेन हैं बंपूर कि का विद्वेाल कि अल्गम कंवे। अब लोग यह समझने लगे हैं कि थांगता सिर्फ एक मार्शल आर्ट फॉमी नहीं है यह मनिपूरी जीवन का एक हिस्सा है जो आपको अनुशासन सिखाती है मजबूत बनाती है और साथ ही यह भी सिखाती है कि ताकतवर होने का मतलब कमजोर की रक्षा करना है किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं तो कैसी लगी आपको हमारी आज की ये पेशकश कहानी दिश्वेश्वर शर्मा की जो अपने साथियों के साथ ठांगता परंप्रागत मार्शल आर्ट फॉम को और नई बुलंदियों तक ले जाना चाहते हैं चाहते हैं कि मनिपुर के नौजवान इसके साथ जुड़े रहें और हम भी तो यही चाहते हैं हमारा भी इस कारिक्रम के जरिये यही प्रयास था कि आपको परिचित कराएं मनिपुर में तलवारों के टकराने की आवाज से ठिरक्ते कदमों की ताल से क्योंकि उससे जुड तब तक के लिए मुझे संजीव श्रिवास्तव को दीजे अनुमती नमस्कार